जहानबाद शहर के पंचमहला महले में मकान का एक हिस्सा गिर जाने से पांच लोगों की मौत हो गई वहीं हादिसे में चार लोग गंभी रूप से घायल हो गई हैं घायलों को आनन्फानन में सदर अस्पताल में भरती कराये गया है हादिशे का शिकार होने वालों में दो लोग स्थानी हैं जबकि दो लोग बाजार, खरीदारी करने घर से निकले थे घटना की जानकारी मिलेते ही मौके पर सिक्षा मंत्री कृष्ण नंदन वर्मा ने मिर्तकों की घर पहुंच कर उनके परेजनों से मलाकात की इस घटना में सभी मिर्तकों के परेजनों को मंत्री ने पारिवारेक लाब योजना के तहट चार लाख रुपई का चेक सोपा, साथ ही घटना में घायल सभी लोगों को हर संभब मदद देने का आश्वासन भी दिया दो हैं और इस तरह की घटना इसके कारण अन्य लोग के पर्भावित होते हैं काकी विजय विदारग होतना है जो भी आफिशक कारवाई हो गे भी शाहत लोग की सुष्टी हो चुकी है और वितक में इस चारी लोग है सेस्ट का इलाज चल रहा है इलाज के दौरान एक वि बिल्कुल बहुत बर्माहत कर देने वाली घटना है, हम सब दुखी हैं, ये खालिसपूर पर ये अर्विंद यहां के रहने वाले हैं, जो कस्तुरवा में काम करते थे और वहां किसी काम से गय हुए थे, उस दुर घटना के शिकार हो गए, बहुत ही दुखद है, इनके परि हम जिला परशासन को धन्यवाद देना चाहते हैं कि घटने पर, घटना स्थर परत्वत पहुंचे लोग, रहात कारी में सहजोग किया, और मिर्तक के परिवारों को तुरंत चार-चार लग का चेक वित्रित किया गया, डिम और दुसरे पता दिकारी साब उपस्थित रहे, जिला परशासन ने बड़ा सरानी के काम किया है, और मैं इस गाउं में आकर उस परिवार से मिला काफी दुखी हो, हम लोग साब जितना हो सकेगा इसकी मदब करें हो, उसके लिए हम लोग सोच रहे हैं, उसका तो परढ़ रही है, उसका कस्तुरवा नहीं एडमिशन का पर फिलाल सभी घायलों को बेहतर इलाज के लिए PMCH रेफर कर दिया है, जहां मंत्री कृष्ण नंदन बर्वा ने मिलकर सभी घायलों से मुलाकात की और बेहतर इलाज का अश्वासन दिया, पंजाब केसरी टीवी के लिए जाहानभास से मुकिश कुमार की रिपोर्ट